तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस सबसे पहले मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप से। तो कल का एपिसोड मंडे नाइट रॉ का लोगों को काफ़ी पसंद आया था। बहुत सारे सुपरस्टार्स को डब्ल्यू डब्ल्यू ने इन्वॉल्व करा था, लगभग पूरा रोस्टर ही उठा के डाल दिया था। स्पेशली फीमेल सुपरस्टार्स की जो इन्वॉल्वमेंट थी उसको देख के फैंस काफ़ी खुश हुए। तकरीबन सत्रह अठारह ऐसे कुछ फीमेल सुपरस्टार्स इन्वॉल्व थी एंड टोटल में कुल पैंतीस छत्तीस रेसलर्स इतने जो हैं इन्वॉल्व थे शो के अंदर। तो ओवरऑल एपिसोड काफ़ी पसंद आया था लोगों को स्टार्ट से लेके एंड तक। एंड आज का एनएक्सटी भी लोगों को काफ़ी पसंद आया। तो बैक टू बैक दो बैंगर शोज दिए हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ने। एंड स्मैकडाउन तो होगा ही भाई, बवाल होने वाला है, रोमन आने वाले हैं, जॉन सीना होने वाले हैं। तो ओवरऑल ये पूरा हफ्ता डब्ल्यू डब्ल्यू फैंस के लिए काफ़ी कमाल का रहा। फास्ट लेन में भी जो है डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफ़ी कुछ धूम मचाई। ऐसे में रॉ के बारे में बात कर रहा था मैं, तो रॉ की व्यूअरशिप क्या निकल के सामने आई है वो मैं आपको बता दूं। अनफॉर्चुनेटली न्यूज़ तो यही रहेगी हमेशा कि रॉ कितना भी अच्छा कर ले व्यूअरशिप नहीं बढ़ने वाली है। रॉ की व्यूअरशिप हमेशा की तरह कम ही है, 1.557 मिलियंस ये कुछ इस वीक के नंबर्स हैं। तो यही यूजुअल है मंडे नाइट रॉ के लिए 1.5, 1.6। अगर कहीं कंपटीशन आ गया तो 1.3, 1.4 पे भी चले जाते हैं। 1.9 मिलियन I guess पिछले साल तक आ रहा था, शायद इस साल के स्टार्टिंग तक भी आ रहा था, लेकिन अब 1.5, 1.6 ही हो गया है। तो इतनी जल्दी इतना डिक्लाइन हो जाना, 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख, ये एक और जो है काफ़ी नेगेटिव चीज़ है डब्ल्यू डब्ल्यू के प्रोडक्ट के लिए। डब्ल्यू डब्ल्यू का प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, लेकिन लोग जो है ऑनलाइन स्विच कर रहे हैं अब सिर्फ, एंड टीवी वगैरह पे देखना नहीं चाह रहे हैं। तो पिछले साल तक मुझे बहुत अच्छे से याद है 1.9 मिलियन रॉ ले आती थी, लेकिन अब 1.5, 1.6 मिलियंस ये कुछ हालात रह गए हैं। तो ऐसे में अनफॉर्चुनेटली डब्ल्यू डब्ल्यू कितना भी बेटर कर ले, टीवी पे व्यूअरशिप इनकी आने नहीं वाली अब उस लेवल की जो कि पहले आती थी। तो मे बी फ्यूचर में आपको डब्ल्यू डब्ल्यू जो सिर्फ ऑनलाइन ही स्विच करते हुए देखने को मिल सकती है। जब टीवी पे कोई देखेगा ही नहीं आने वाले टाइम में, तो टीवी पे टेलीकास्ट करने का फिर लॉजिक ही क्या बनेगा। So I guess in future W W सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे रह जाएगी। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि ए ई डब्ल्यू को लेके। तो आज क्या टफ कंपटीशन हुआ ए ई डब्ल्यू और डब्ल्यू डब्ल्यू के बीच में, और wwe nxt और ए ई डब्ल्यू डायनामाइट के बीच में। ए ई डब्ल्यू में भी शायद एक दो टाइटल चेंजेस हो गए, सराया यानी कि पेज हार गई, देन उधर ऑरेंज कैसिडी बन गए थे ए ई डब्ल्यू के इंटरनेशनल चैंपियन, वो जो भी चैंपियनशिप है। तो ए ई डब्ल्यू ने भी फुल अटेम्प्ट अपने साइड से दिया है टफ कंपटीशन देने का। अब व्यूअरशिप कल आ जाएगी तो कल पता चलेगा कौन जीता। लेकिन एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा, ये वीडियो क्लिप, पता नहीं, एक तो ये वीडियो क्लिप दिखाने में मुझे डर लग रहा है कि ए ई डब्ल्यू वाले कहीं पता चला स्ट्राइक मार दें कि भाई ये एक्सपोज क्यों कर रहा मैं। तो इंटरनेट पे वैसे ये क्लिप काफ़ी वायरल है। आज ए ई डब्ल्यू का शो हो रहा था, तो एरेना में जो वीआईपी सेक्शन होता है वहाँ पे कुछ बंदे बैठ के टेलीविज़न पे एनएक्सटी देख रहे थे। तो वीआईपी सेक्शन में टेलीविज़न, एसी वगैरह सब लगा रहता है, तो वहाँ पे बैठ के कुछ लोग टीवी पे एनएक्सटी देख रहे थे। वीडियो फुटेज आप लोग देख सकते होगे।
कमाल की बात है भाई कि सामने एईडब्ल्यू चल रहा है, उसी एरेना में बैठे हुए हैं एंड वहीं पे वीआईपी सेक्शन में बैठे हुए लोग एनएक्सटी देख रहे थे। अब ये एम्प्लॉयज़ थे या नॉर्मल लोग थे वो नहीं पता, I guess normal लोग ही थे, एम्प्लॉयज़ ये चीज़ नहीं करेंगे ओपनली। तो ये वीडियो काफ़ी वायरल है, कुछ लोग इसको काफ़ी पॉजिटिवली ले रहे हैं कि भाई एनएक्सटी भी देख रहे हैं, एईडब्ल्यू भी देख रहे हैं, क्या दिक्कत है। लेकिन कुछ लोग ए मैक्सिमम तो एईडब्ल्यू के मज़े ले रहे हैं कि ले भाई इनका शो बगल में हो रहा है एंड लोग क्या देख रहे हैं एनएक्सटी। तो ऐसे में आज का एनएक्सटी कितना इंपॉर्टेंट था एंड कितना इंटरेस्टिंग था वो इससे भी पता चलता है बहुत अच्छे से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Velveteen Dream को लेके। तो आपको याद होगा Velveteen Dream को डब्ल्यू डब्ल्यू ई से फायर कर दिया गया था। इसके पीछे का रीज़न अगर मैं आपको बताऊं तो मुझे खुद भी शर्म आ रही है। अ, इन्होंने जो है कुछ मेल सुपरस्टार्स को बाथरूम में फिल्म किया था, इस वजह से इनको जो है डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने फायर कर दिया था एंड इनको कोई भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर वापस देखना नहीं चाहता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई के करीब भी नहीं देखना चाहता है। लेकिन रिसेंटली में एक रिपोर्ट निकल के सामने आई बूजर रेसलिंग की तरफ से, जहां पे बताया गया कि जो Velveteen Dream है वो परफॉर्मेंस सेंटर के आसपास जो है पाए गए, वहाँ पे वो परफॉर्मेंस सेंटर गए हैं। अब क्या वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर आएंगे ये नहीं पता, लेकिन चांसेस काफ़ी कम है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई इनको वापस साइन करेगी। इस कंडीशन में तो बिल्कुल भी नहीं करने वाली है जब इन्होंने किसी मेल सुपरस्टार या सुपरस्टार्स को बाथरूम में फिल्म किया, ये तो भाई अलग सी ही घिनौनी हरकत है यार। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई इनको साइन नहीं करना चाहिए, ये कुछ बताया गया था। बाकी क्या स्टेटस है, क्या ये रिटर्न कर सकते हैं, तो पी डब्ल्यू इंसाइडर का कहना है कि नहीं, ये साइन नहीं किए जाएंगे डब्ल्यू डब्ल्यू ई से। एंड साथ में Velveteen Dream ने स्टोरी वगैरह डाली इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे वो क्लियर कर रहे थे कि भाई मैं तो गया ही नहीं हूँ यार, ये कैसी रूमर्स फैल गई, तुम अपने यहाँ के रेसलर्स पे फोकस करो, मीडिया आउटलेट्स वाले, न्यूज़ आउटलेट्स वाले, मुझ पे क्यों फोकस कर रहे हो, मैंने तुम्हारी इंडस्ट्री में कुछ भी कॉन्ट्रीब्यूट नहीं किया है, तो मेरे पे टाइम वेस्ट मत करो, focus on your active wrestlers, उनके ऊपर फोकस करो, वो डिजर्व करते हैं उस चीज़ को। तो Velveteen Dream कंप्लीटली डिनाई करते हैं कि वो गए ही नहीं है। देखो वो जाएं या फिर ना जाएं, लेकिन जो सबसे पॉजिटिव चीज़ यहाँ पे से निकल के सामने ये आ रही है कि Velveteen Dream कंपनी में नहीं आएंगे। अब चाहे वो परफॉर्मेंस सेंटर में गए हों या ना गए हों, डिनाई कर रहे हैं, तो सबसे अच्छी बात है कि वो कंपनी में नहीं आएंगे। एंड दूर रहो भाई, ऐसी चीज़ों से दूर रहो, मतलब कंपनी से दूर रहो, डब्ल्यू डब्ल्यू ई से, ऐसे लोग चाहिए नहीं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि CM Punk को लेके काफ़ी रिटर्न कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए हैं। CM Punk को लेके रिटर्न कॉन्फ्लिक्ट्स कह रहा हूँ, रिटर्न को लेके कॉन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स आ रही है CM Punk को लेके। कल रात कोई चीज़ बहुत भयंकर हो गई, तो मैं आपको पूरा समझाऊंगा, ठीक है, ऐसे ऊपर ऊपर से कुछ नहीं बताऊंगा, थोड़ा सा जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो इसको ध्यान से सुनना। सेन रॉस सैप जो कि फाइटफुल वाले हैं, उनकी कंट्रोवर्सी चल रही है बूजर रेसलिंग से। अब इसका मैं देखता हूँ सेन रॉस सैप का ये ज़ीरो न्यूज़ को भी हमेशा पोक करते रहता है, रेसलिंग ब्लॉग को भी, तो ऐसे जो अकाउंट्स होते हैं इनको काफ़ी पोक करता है। तो मैं रेसलिंग ब्लॉग ज़ीरो न्यूज़ का तो नहीं कहूँगा, लेकिन बूजर काफ़ी ट्रस्टेड है, मतलब उसकी 99% रिपोर्ट सही हुई है एंड ये सब आपने सामने से देखा है। तो सेन रॉस सैप उसको भी पोक कर रहा है कि ये फेक है, फेक है, फेक है, मुझे नहीं लगता फेक है। तो शायद इसी को फेक साबित करने के लिए सेन रॉस सैप ने अपने फाइटफुल पे एक आर्टिकल पोस्ट कर दिया कि CM Punk जो है WWE के साथ टॉक्स के अंदर नहीं है एंड सर्वाइवर सीरीज में रिटर्न नहीं होगा। हालांकि फाइटफुल की रिपोर्ट थी दो दिन पहले की कि CM Punk और WWE काफ़ी सही जा रहे हैं, maybe you can expect him, लेकिन अभी दो दिन बाद क्या हो गया कि पूरी रिपोर्ट चेंज कर दी इन्होंने। तो कहीं ना कहीं बूजर रेसलिंग को गलत साबित करने के लिए सेन रॉस साहब की तरफ से ऐसी रिपोर्ट निकल के सामने आई। इसके बाद बूजर रेसलिंग की तरफ से रिपोर्ट आई कि देखो भाई, मुझे जिस सोर्स ने बताया था कि CM Punk AEW से फायर हो रहा है, जिस सोर्स ने मुझे बताया कि एज AEW में जा रहा है, जिस सोर्स ने मुझे बताया था कि कोडी रोड्स जनरल मैनेजर होंगे आज के शो के, वही सोर्स मुझे रिपीट कर रहा है कि CM Punk WWE के साथ टॉक्स के अंदर हैं एंड सर्वाइवर सीरीज़ में आ सकते हैं। तो ऐसे में जो है ये न्यूज़ सोर्सेस आपस में ही कम्पीट कर रहे हैं। अब कौन सही है कौन गलत ना, वो आपके ऊपर है कि आप किस पे बिलीव करते हो। फाइटफुल भी काफ़ी ट्रस्टेड है, बूजर भी काफ़ी ट्रस्टेड है, तो ऐसे में किस पे बिलीव करना है क्वेश्चन ये है। मैं शायद बूजर के साथ जाऊंगा क्योंकि रिसेंट टाइम में वो थोड़ा ज़्यादा ट्रस्टेड है एंड स्पेशली क्योंकि WWE भी अपने प्रोग्रामिंग पे चीज़ों को टीज कर रही है, तो मुझे यही ज़्यादा लॉजिकल लग रहा है। तो मैं तो बूजर पे बिलीव कर रहा हूँ, आप किस पे कर रहे हो आप कमेंट करके बता सकते हो। बूजर के अकॉर्डिंग CM Punk आ रहे हैं सर्वाइवर सीरीज़ में, चांसेस हैं, एंड फाइटफुल के अकॉर्डिंग WWE टॉक्स के अंदर ही नहीं है। लेकिन ये टॉक्स वाली बात मुझे काफ़ी बकवास लग रही है। कोडी रोड्स के टाइम भी सेम चीज़ें हुई थी कि भाई कोडी के साथ कोई टॉक नहीं है, कोई टॉक नहीं है, लेकिन एंड में क्या हुआ सबने देखा। तो ऐसे में I believe CM Punk आएंगे, अकॉर्डिंग टू बूजर वो आ रहे हैं, अकॉर्डिंग टू फाइटफुल वो नहीं आ रहे हैं, तो इनके अलग ही कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अपनी आखिरी स्टोरी के बारे में जो कि Ava Raine को लेके। अब Ava Raine को bloodline में बुलाने की कोशिश कर रहे हैं paul heyman. आज के NXT में हमने ये चीज़ नोटिस कर ली, हमने देख लिया। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको स्क्रीनशॉट्स दिखा सकता हूँ, वीडियो फुटेज प्ले नहीं कर सकता कॉपीराइट इशूज़ की वजह से। यहाँ पे paul heyman जो है आज के NXT में Ava Raine को यानी कि रॉक की बेटी को bloodline में असाइन करने के लिए कुछ कुछ समझा रहे थे। अब यहाँ पे जो है paul heyman ने bloodline का मार्क दिखाया जब अपने मोबाइल फ़ोन पे, तब लोगों ने नोटिस किया कि भाई ये तो bloodline में बुला रहा है। इसके ऊपर Ava Raine का जो है रिएक्शन भी आया एंड वो कहती हैं गुड चैट, टैग करती हैं हेमन हसल यानी कि paul heyman को, कहती हैं कि अच्छी खासी बात हुई हमारी कुछ। तो इन्होंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कस किया है एंड Ava Raine को जो है ये bloodline में रिक्रूट करना चाहते हैं paul heyman एंड आज NXT में वो शायद इसलिए भी गए थे, ये भी उनका एक मेन मोटिव था। अब क्या ये एक रास्ता हो सकता है रॉक के WWE return का? मे बी ह्यूज पॉसिबिलिटी है and at some point in future आपको Ava Raine bloodline के लिए डेब्यू करते हुए देखने को मिल सकती हैं। Let's see इसका रॉक पे क्या अफेक्ट पड़ता है क्या नहीं। बाकी ये कुछ हुआ था काफ़ी इंपॉर्टेंट, तो मुझे लगा आपको बताते हैं। क्या थॉट्स हैं इसके ऊपर आपके कमेंट करके बता सकते हो। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। आने वाले टाइम में ऐसी WWE की news rumour updates fastest news पाने के लिए फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।